नमस्कार मित्रों, हम आचार्य Dharmendra guruji आप सभी का प्यार और ज्योतिषी में स्वागत करते हैं। आज का वीडियो है आपके <clears throat> जो शुक्र ग्रह और बृहस्पति ग्रह है, इनको मजबूत करने का, इसको स्ट्रांग करने का उपाय। कहा गया है कि प्यार तभी टूटता है जब बृहस्पति और शुक्र ये दोनों कमज़ोर हो जाते हैं। ये दोनों में से कोई एक कमज़ोर हो जाएगा तो आपका प्यार टूट जाएगा। इसमें जरा सा भी दो बात नहीं है। मैंने कितना का देखा है, मैंने कितने का भी हस्त का हस्त का भी परीक्षण किया है। देखते हैं जिसका भी प्यार टूटता है, जो भी प्यार टूटने वाला, जैसे पति पत्नी में झमेला होता है या फिर किसी का प्रेमी प्रेमिका एक दूसरे से अलग हो जाते हैं, उसका देखते हैं कहीं ना कहीं उसका शुक्र या तो बृहस्पति डाउन रहता है। बृहस्पति एकदम जो है सप्तमेश में जा कर के बैठ जाता है और या फिर जो है बृहस्पति के शुक्र के साथ राहु बैठ जाता है या फिर बृहस्पति के साथ राहु बैठ जाता है। ऐसा होने से उसका प्यार में क्या हो जाता है, टकराव हो जाता है। आज मैं आपको बताऊंगा कि बृहस्पति ग्रह और शुक्र ग्रह को एक साथ मतलब कि स्ट्रॉन्ग करने का उपाय। बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। कहा गया है कि जो जोड़ी आसमान में बनती है उसका सीधा रिपेयरिंग सेंटर ये प्यार और ज्योतिष है। विश्व का ये पहला संस्था है जो आपको प्यार में सिर्फ जिताता है। ये आचार्य Dharmendra guruji आप सभी को प्यार में ही सिर्फ जिताते हैं। यहाँ पर सिर्फ प्यार की ही पाठ पढ़ाई होती है और दूसरा कोई चीज़ की पाठ की पढ़ाई नहीं होती है। मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, मैं सभी से यही कहता हूँ कि सिर्फ आप मेरे वीडियो देखें और किसी का भी वीडियो नहीं देखें, क्योंकि अगर दूसरे का वीडियो आप देखते हैं, दूसरे का वीडियो में आपको भ्रमित करेगा। भ्रमित करने के बाद कुछ इधर कीजिएगा, कुछ उधर कीजिएगा, इससे आपको कोई भी तनिक भी लाभ नहीं होगा। आप बिल्कुल मेरा वीडियो देखें। मैं चलता हूँ सीधे उपाय की ओर। ये उपाय अगर यदि आप बृहस्पतिवार या शुक्रवार के दिन से अगर यदि आप स्टार्ट करते हैं तो आपका अति उत्तम होगा। लेकिन ये उपाय करना कब है, ध्यान से देखिए। ये उपाय आपको नहाने से ठीक पहले करना है। नहाने से 10 मिनट या 15 मिनट पहले आप इसको कर सकते हैं। जिस टाइम आप नहाते हैं उससे ठीक थोड़ा देर पहले, 10 मिनट या 15 मिनट पहले आपको ये उपाय करना है। करना क्या है आपको ध्यान से सुनिए। करना है आपको एक कटोरी dahi लेना है और besan लेना है। एक कटोरी में dahi, dahi थोड़ा सा ले लीजिए, जितना आपको इच्छा है, 100 ग्राम या 50 ग्राम dahi ले लीजिए। dahi लेकर के उसमें 3 चुटकी क्या कीजिए, besan डालिए। लेकिन जब dahi लीजिए तो dahi में आप 5 बार एक मंत्र बोलिए। वो मंत्र क्या है आप ध्यान से देखिएगा। वो मंत्र है आपका, वो मंत्र है आपका ओम द्राम, ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः। ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः। ये मंत्र है। ये मंत्र का आपको 5 बार जाप कर करके dahi को लेना है। इसके बाद जो है besan 3 चुटकी लेना है, इस तरह से कर करके, मतलब उसमें dahi में डालना है। उसमें बोलना है ओम ग्राम ग्रीम ग्रोम सह गुरुवे नमः। ये तीन बार इस मंत्र का जाप करके उसमें बेसन को डाल दीजिए और मिला दीजिए। मिलाने के बाद आपको क्या करना है, ध्यान से देखिए। करना है आपको क्या कि सर्वप्रथम आपको जो है सबसे पहले अपना ये गर्दन में लगाना है, गले में लगाना है। गले में लगाने के बाद फिर दूसरी बार अपना ये दोनों गालों पर लगाना है। दोनों गालों पे लगाने के बाद दोनों कान पे लगाना है। कान में लगाने के बाद अपना ये हृदय में लगाना है। हृदय में लगाने के बाद अपना नाभि में लगाइए। नाभि में लगाने के बाद दोनों हाथ से लीजिए, अपना घुटनों में लगाइए। इस तरह से जब वो पूरा हो जाए तब आप जो है जा करके स्नान कर सकते हैं। यकीन मानिए, मैं भी इसको उपाय करता हूँ, क्योंकि कहा गया है जिसके जीवन में शुक्र और बृहस्पति ठीक रहता उसके जीवन में अथाह धन होता है, मन की शांति होता है, पेट में कभी किसी का गैस नहीं बनता है और जो है पाचन क्रिया भी मजबूत होता है। जानते हैं इसमें बृहस्पति बेसन क्या है, ये लक्ष्मी का प्रतीक है और जो है ये शुक्र के, शुक्र और शनि का प्रतीक है दही, ये राक्षस का प्रतीक है दही। जो ये दोनों चीज़ बेसन और दही दोनों मिल करके आपको, आपके शरीर में बिल्कुल आपको रोग से मुक्त करेगा। और रोगों से जब मुक्त होइएगा तो आपके पास शुक्र और बृहस्पति दोनों मजबूत होगा। जैसे ही शुक्र बृहस्पति मजबूत होगा, आपके जीवन में किसी तरह का मतलब दुख आएगा ही नहीं। अपने दुख से निवारण करने के लिए ये उपाय आप अवश्य करें। आप कोशिश करें प्रतिदिन करने का, नहाने के टाइम में आप प्रतिदिन कीजिए, ये उपाय कीजिए, आप, आपका सर्व मनोकामना पूर्ण होगा। ये उपाय करने से पहले गुरु का आदेश की आवश्यकता है। अगर यदि आप हमारे आदेश की जरूरत, आपको आदेश की ज़रूरत है तो आप हमारे आदेश भी ले सकते हैं। अगर नहीं ज़रूरत है कोई बात नहीं, आप बिना गुरु आदेश का भी करिए, कोई तकलीफ नहीं। लेकिन कोई भी टोटका, कोई भी प्रयोग तब काम करता है जब गुरु का आदेश होता है। अगर आपके पास गुरु है तो आप उनसे आदेश लीजिए, अगर गुरु नहीं है तो आप हमसे भी आदेश ले सकते हैं। मेरा नंबर है nine five four seven two three eight seven four six. इस नंबर पर आप शाम सात बजे से लेकर के रात्रि दस बजे तक आप कॉल कर सकते हैं और आदेश ले सकते हैं। अगर यदि आप मेरे चैनल में न्यू हैं तो सबसे पहले वीडियो को सब्सक्राइब करें और लाइक करें, शेयर करें। अगर सब्सक्राइब करते हैं तो मेरा इस तरह का कई सारा वीडियो जो ग्रहों से रिलेटेड रहता है और प्यार में, प्यार में एक दूसरे को मिलाने का, मिलाने की सिर्फ बातें होती है कि आप यदि पति पत्नी में अलग हो गए हैं या प्रेमी प्रेमिका में अलग हो गए हैं या आपको धन की कमी हो गई है, आपके घर में वृद्धि नहीं हो रहा है, आपके घर के वस्तु दोष तंग कर रहा है या आपके आसपास के पड़ोस तंग कर रहा है या आपके शरीर में लाखों बीमारियां हो रही है, इस जितनी भी समस्या है सभी समस्या का समाधान हम इस वीडियो में डायरेक्ट देते हैं और जो है समाधान से ही उनका कल्याण हो जाता है। कोशिश करें कि आप अपना ख्याल रखें और खुद का भी ख्याल रखें। हम आपका ख्याल रखते हैं, आपका परिवार का, आपका घर का, आपके पैसों का, आपका बिजनेस का, आपका पार्टनर का, सब चीज़ का मैं ख्याल रखता हूँ। सिर्फ आप अपना ख्याल रखें। प्रत्येक आधा घंटा में आप पानी पिए, पानी को प्रणाम करके पिए और उल्टी सीधी बातें मत सोचें। प्रीवियस लाइफ किसी को मत बताएं, पैसे का आदान प्रदान अपने प्यार में मत करें और जो है <clears throat> कहीं भी ढोंगी पाखंडी के चक्कर में मत पड़े या किसी मौलवी फ़कीर के चक्कर में मत पड़े। इससे क्या होगा, अगर किसी ढोंगी पाखंडी पंडित के चक्कर में पड़ते हैं या पुजारियों के चक्कर में पड़ते हैं तो उसमें सिर्फ आपका पैसा का बर्बादी होता है। और किसी मौलवी फ़कीर के चक्कर में पड़ते हैं तो वो उल्टी सीधी बात लिख करके आपको दे देता है, जाओ इसको यहाँ दफना देना, यहाँ डुबा देना, यहाँ गाड़ देना। लेकिन ऐसी कोई बात मत कीजिए, आप अपने आप को ख्याल कीजिए, ख्याल रखिए, हम आपके साथ हैं। बिल्कुल शुद्ध और शुद्ध भोजन कीजिए, उल्टी सीधी भोजन मत कीजिए। सबसे पहले का हम सभी घर में बताते हैं कि आप अपना पेट को सबसे पहले साफ रखिए, पेट क्लियर रखिए। पेट क्लियर रहने से आपकी सारी समस्या का समाधान होगा। जय माँ काली, आप सभी का मनोकामना अवश्य पूर्ण हो।